रिकमेंड आप यूनिकॉर्न के ऊपर चले जाइए, क्योंकि ये जो नेम है ये और ये दोनों अपने साथ पावर, परफॉर्मेंस और एक लॉन्ग। सो पीछे थोड़ी बाइक्स पड़ी है, देम इग्नोर that. आगे हमारे पास आज अवेलेबल है होंडा यूनिकॉर्न। ये BS6 variant है, E20 वाला। तो चलिए देखते हैं कि इसमें आपको क्या क्या चीज़ें मिलती है जो कि आपके लिए एक वैल्यू फॉर मनी पैकेज लेके आती है या तो फिर नहीं। उस सारी बातों के बारे में आज हम डिटेल में एक्सप्लोर करने वाले हैं, तो वीडियो का एंड तक से ज़रूर देखिएगा। अब if we start from the front end, तो यहाँ पे आपको कोई भी चेंजेस देखने को नहीं मिलते। वही कॉमन सा जो अपना रेगुलर यूनिकॉर्न का धांसू सा लुक है वो देखने को मिल जाता है, बट इसकी जो ग्रिल है ना वो अब थोड़ी बड़ी हो चुकी है और यहाँ पे थोड़ी डिज़ाइन दी गई ताकि इस bike के लुक को और ज़्यादा इंक्रीज करा जा सके। नीचे आपको हेलोजन बल्ब मिलता है और फ्रंट में वही रेगुलर आपको सस्पेंशन सेटअप मिलता है, कोई भी अपग्रेड नहीं है। एक चीज़, पूरा का पूरा जो इस bike में लाइटिंग सेटअप है वो सबका सब आपको बल्ब में देखने को मिलेगा। इंडिकेटर्स हो गए, फ्रंट लाइट हो गई या फिर बैक लाइट हो गई, सब का सब बल्ब में, कोई भी आपको यहाँ पे LED section देखने को नहीं मिलता। नीचे की तरफ अगर हम बात करें यहाँ पे इस bike के टायर साइज़ की, तो मैं आपको दिखा दूँ। हाँ, bike में आपको 18x100 XP ratio का 18 इंच का टायर मिलता है, जो कि वेल गुड है इस bike के अकॉर्डिंग। और अगर हम बात करें अबाउट the front visor, तो अगर आपकी bike कभी गिर भी जाएगी ना गलती से, तो इतना ज़्यादा मजबूत है ना कि ये टूटने नहीं वाला। स्टिल होंडा ने इसमें अपनी जो बिल्ड क्वालिटी ना उसको बहुत ही अच्छी तरीके से मेंटेन करके रखा हुआ है। साइड एंड पोस्चर की बात करें तो कुछ इस तरीके का दिखता है। टेल थोड़ा शार्प देखने को मिलेगी और टंकी जो थोड़ी बल्कि आती है ताकि इस bike को एक धांसू और एक बल्कि हैवी bike वाला लुक दिया जा सके। यहाँ पे आपको जो टैंक साइज है वो आप अपने स्क्रीन पे पढ़ सकते हो। यहाँ पे आपको होंडा की बेजिंग मिल जाएगी। और मेन चीज़ जो कि यूनिकॉर्न की सबसे बेस्ट है और जिस वजह से बिकती है, इसका ये 160 cc वाला BS6 engine. तो देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल ये इंजन पावर के मामले में कहीं से भी आपको निराश नहीं करने वाला, काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन पावर प्रोवाइड करवाता है। और if we talk about कि ये राइड कैसे प्रोवाइड करवाता है, यानी कि ख़राब रास्तों पे इसका पिकअप एंड टॉर्क में क्या डिफरेंट रहने वाला है, तो हर एक तरीके के, अगर आप गांव में भी चलाते हो या फिर सिटी में भी चलते हो तो भी इसकी राइड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन रहने वाली है, आपको निराश नहीं करने वाला, हर तरीके से आपको बेस्ट परफॉर्मेंस निकाल के देने वाला है। अगर हम बात करें लॉन्ग टाइम रिलायबिलिटी के बारे में तो भी ये 160 cc engine काफ़ी ज़्यादा शानदार जो है परफॉर्मेंस निकाल के देने वाला है। उसके बारे में हम आगे भी एक मैं आपको वीडियो के एंड में चीज़ बताने वाला हूँ, तो वीडियो का एंड तक से ज़रूर देखिएगा। तो अगर हम बात करें यहाँ पे साइड एंड में, तो आपको यहाँ पे क्रोम गार्निशिंग मिल जाएगी। बाकी सारे ही जो पार्ट्स है वो सभी फाइबर में देखने को मिलता है। और फाइबर की क्वालिटी की भी अगर हम बात करें तो इसकी फिट फिनिशिंग एंड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा शानदार है। यहाँ पे आपको mono S suspension setup as usual जो आता था वही देखने को मिल जाता है। बट यहाँ पे ना जो कवरिंग इंक्रीज करी गई है ना वो भी इसके लुक को तो इनहेंस कर रही है, बट इससे सेफ्टी भी काफ़ी हद तक इंक्रीज हो जाती है।
अगर हम बात करें चेन कवर की तो वो भी आपको पूरा का पूरा ही फाइबर में देखने को मिलता है। एक फुट रेस्ट यहाँ पे आपको मिल जाएगा और नीचे की तरफ एक फुट रेस्ट है। यहाँ पे आपको जो गियर सिस्टम है ना वो सिंगल में ही मिलने वाला है, यानी कि एक गियर डाउन बाकी के सारे गियर अप में जाएंगे, पीछे की तरफ वाला नहीं, माने कि वही पुराना वाला गियर सिस्टम आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। और अगर हम बात करें रियर टायर साइज की तो वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे रियर में मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको रियर में भी 18 into 100 100 into 19 aspect ratio का 18 इंच का टायर देखने को मिल जाता है, जो कि फ्रंट से बड़ा है। और इनफैक्ट ये अगर आप इसे खराब रास्तों पे या फिर स्लिपरी रोड्स पे भी लेके जाते हो ना, तब भी ये आपको काफ़ी अच्छी स्टेबिलिटी और परफॉर्मेंस निकाल के देने वाला है। और अगर हम बात करें बैक एंड साइड में तो कुछ इस तरीके का लुक आपको प्रोवाइड करवाती है। यहाँ पे भी सारा जो लाइटिंग सेक्शन है वो आपको बल्ब में ही देखने को मिलेगा, कहीं पे भी कोई LED element use नहीं किया गया। नीचे की तरफ आपको होंडा की बेसिंग देखने को मिल जाएगी। और इस साइड की भी बात करें तो ये भी एज यूजुअल सेम है। और यहाँ पे ना एक बेहतरीन चीज़ जो लगती है ना मुझे 160 cc में, अभी भी स्टिल इसमें किक स्टार्ट आ रहा है, क्योंकि 160 cc की ज़्यादातर bike में सब किक स्टार्ट हट चुका है, बट इसमें स्टिल आपको देखने को मिल जाता है। तो ये वाला वेरिएंट जो है वो फ्रंट ABS braking वाला है, माने कि एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम, यानी कि स्लिपरी सरफेस पे भी जब भी आप ब्रेकिंग करोगे ना तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस निकाल के देने वाला है। और आपको कहीं पे भी bike स्लिप होने की या तो फिर अगर गीले रास्तों पे भी हो तो bike स्लिप होने की कोई भी प्रॉब्लम नहीं मिलने वाली। अब हम चले जाते हैं सीधा ही bike के ऊपर। तो यहाँ पे हम बात करें तो ये कुछ इस तरीके का इसका फ्रंट एंड इंटरफेस आपको देखने को मिल जाता है। ये रहा जो है इसका इंस्ट्रूमेंटल क्लस्टर। एक बार मैं इसे स्टार्ट करके दिखा दूँ तो यहाँ पे आपको ABS यानी कि एंटी लॉक ब्रेकिंग सिस्टम की लाइटिंग मिल जाएगी। ये रहा आपका RPM metre जो कि 11 तक जाता है। इसमें ना काफ़ी सारे छोटे छोटे बदलाव है, जैसे कि RPM हो गया, ABS भी ऐड हो चुका है। और यहाँ पे इसकी टॉप स्पीड मेंशन की गई है 160/120 तक ईजी जाएगी, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली। यहाँ पे आपका फ्यूल हो गया, नीचे आपको हाई बीम लो बीम, यहाँ पे आपको इंडिकेटर्स और नीचे आपको गियर शिफ्ट का इंडिकेटर है वो देखने को मिल जाएगा। और अगर हम बात करें हैंडल कंट्रोल्स की तो हैंडल कंट्रोल्स में आपको यहाँ पे आपको हाई बीम लो बीम, ये रहा आपका पैसिंग लाइट, यहाँ पे आपको आपका इंडिकेटर और नीचे हॉर्न देखने को मिल जाता है। और इस तरफ आपको मिल जाएगी इंजन किल स्विच और सेल्फ स्टार्ट। बहुत ही सॉबर एंड सिंपल रखा गया है, जो कि आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस और लॉन्ग टाइम के लिए काफ़ी ज़्यादा यूजेबल हो, ऐसे सारे इनके जो भी गैजेट्स है वो इसमें प्रोवाइड करवा दिए गए। ORVMs का साइज भी आपको बहुत ही डिसेंट सा देखने को मिल जाता है, कोई भी ज़्यादा झंझट नहीं है, बहुत ही बेहतरीन पैकेज आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें हैंडल ग्रिपिंग क्वालिटी, वो भी काफ़ी ज़्यादा शानदार है। यहाँ पे आपको एक सेफ्टी गार्ड भी प्रोवाइड कर दिया जाता है, जिससे कि अगर आप bike कभी भी गिर जाए तो आपके हाथ की बजाय ये डायरेक्ट नीचे अड़े, जिससे कि आपको ज़्यादा चोट ना लगे। दोनों ही साइड आपको देखने को मिल जाता है। अगर हम बात करें यूनिकॉर्न पे सीटिंग की, तो वो भी मैं साथ ही में दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको सिंगल चैनल सीटिंग मिल जाती है, ड्यूअल चैनल नहीं है, सिंगल चैनल ही सीटिंग देखने को मिलेगी। अब ना ओवरऑल अगर हम एक रिव्यू के तरीके से मैं आपको दे दूँ तो इसमें एक सिंपल सी चीज़ है, अगर आप कोई ऐसी bike ढूंढ रहे हो जो कि आपको ख़राब रास्तों पे या तो फिर गांव में, सिटी में रियर पैसेंजर भी जो बैठे उसे भी अच्छी परफॉर्मेंस दे, यानी कि अच्छी जो सीटिंग है वो प्रोवाइड करवा दे, उसे भी कोई कमर दर्द वगैरह ना हो। अगर आप डेली ख़राब रास्तों पे चलते हो, फ्रंट को तो मिलेगा जो राइडर है उसे, और रियर पैसेंजर को भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा कंफर्ट मिलने वाला है। अगर हम प्राइस की बात करें तो वो आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। मेरे हिसाब से इन टर्म्स ऑफ 160 cc बेहतरीन bike है, क्योंकि अभी यहाँ पे आपको ABS भी मिल जाता है और लुक्स के मामले में इसमें कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। जितने साल चलाओगे ना ये आपको दिखने में धांसू ही लगने वाली है। ओवरऑल ये bike in terms of performance हो गई, माइलेज हो गई, या तो फिर अगर हम बात करें यहाँ पे बिल्ड क्वालिटी के बारे में, तो हर एक चीज़ में आपको एक बेहतरीन परफॉर्मेंस निकाल के देने वाली है। माना कि अगर आप एक 160 cc bike purchase करना चाहते हो, 1.25 लाख के आसपास अगर आपका कोई बजट है, then I directly recommend आप यूनिकॉर्न के ऊपर चले जाइए, क्योंकि ये जो नेम है ये और ये दोनों अपने साथ पावर, परफॉर्मेंस और एक लॉन्ग टाइम यूजिबिलिटी लेके आ जाते हैं। सो I hope that कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसे ही और इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करना ना भूलें। और अगर आपका कोई भी bike को लेकर रिगार्डिंग और कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर से पूछ सकते हैं। सो I hope that दोस्तों कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन हिट करना ना भूलें।